हेलो ब्रीवान आज हम लोग बीसी फोर्स स्रमेस्टर जूलोजी के क्यूश्चन पेपर को देखेंगे कि किस प्रकार के एकजाम में क्यूश्चन को पूछे जा रहे हैं तो चलिए देख लेते हैं हमारा सबसे पहला क्यूश्चन दिया गया है पाई चार्ट के केंद्रक में कुल कोड क्या है ठीक है कितने एंगल का कोड उसमें बनता है तो वह हमारा 360 एंगल का कोड बनता है तो इसका ऑप्सन नमबर फर्स्ट जो है वह सही है and second question देखे second question में पुछा गया है in a cumulative frequency distribution the last class will always have a cumulative frequency equal to एक संचाई आवरित्ती वीतरण में अंतिम वर्ग में हमेशा एक संचाई आवरित्ती समान होगी इसका option में हमारा जो है option number second सही होता है the total number of elements in data set ठीके data set में तक्तों की कुल संख्या जो होती है वह तो इसका option number second जो है वह सही होता है the most common graphical presentation of quantitative data is मातरात्मक data की आप graphical प्रस्तुती क्या है तो इसका option number first जो है histogram यह सही होता है question number four जिसमें पुछा गया है to calculate the median all the items आप series have to arrange in ठीक है तो आप लोग को पता होगा जब भी किसी का हमें median क्यात करना होता है तो उसको हम कैसे लिखते है या तो ascending order में लिखा जाता है या तो descending order में लिखा जाता है option number third जो है यह सही होता है next question देखिए the kurtosis of normal distribution kurtosis का सामानी वित्रड क्या है तो option number second इसका सही होता है 3 होता है ठीक है कुर्टोसिस का समाने वितरड कितना होता है तीन होता है इस्टि कुशन देखिए find out the standard deviation आप यह आप लोगों को कुछ दिये गए हैं जिसमें कि हमें क्या करना है देविएशन के बारे में पता करना है तो इसका सही एंसर देखेंगे आप लोग जब इसको स्वाल करेंगे तो इसका सही एंसर आएगा 4.604 ठीक है तो और यह नहीं गया है तो यह means of the data is यदि 20 आकड़ों का योगी 300 है तो आकड़ों का माध्य क्या होगा तो इसका जो है ऑप्शन नबर नमबर 10 जिसमें पूछा गया है मोड रिफर्ष टू दा वैल्यू वीदिन सीरीज टेस्ट अकर बहुलग किसी स्रिंखला के उसमान को संदरभित करता है जो तो इसमें क्या होगा जो की क्या होना चाहिए मोड में आप लोग देखते हैं जिसकी वैल्यू सबसे अधीक होती है मैक्सिमम टाइम जो आया रहता है उसको उन क्या करते हैं मोड मानते हैं ठीक है तो इसमें क्या होगा मैक्सिमम तो ऑप्सन नमबर ए जो होता है इसका सही होता है नेश्ट क्यों देखिए वीच आप दर फालोविंग इज नाट और मीजर आप सेंट्रल टेंडिसी सेंट्र आप लोग को पता होगा इन सभी को क्या कर दिया जाता है उसके बाद इसके संख्या के साथ इसका क्या किया जाता है ठीक है तो इसको जब आप डिवाइट करेंगे तो आप लोग को option number A जो है यह आप लोगों को सही देखने को मिलेगा next question देखिए next question है हमारो coefficient of variations is the percentage age expression फार ठीक है तो इसमें पुछा गया है which rate गुरां किसके लिए एक प्रतिसत अभिव्यक्ति है तो इसका option number A जो होता है वह सही होता है standard deviation and next question देखिए the probability of getting two trades when two coins are toast is ठीक है जब दो सिक्के उच्छा ले जाते हैं तो पूछ प्राप्त करने की संभावना है तो इसका option number four सही होता है one upon four and next question देखिए next हमारा पूछा गया है which of the following device provide the communication between a computer and outward ऐसी device का नाम बताना है आप लोग को जो कि क्या करें computer और बाहरी दुनिया के बीच संचार प्रदान की सम्मतलब संचार को प्रदान करता हो तो इस प्रदान करें computer किस भासा को समझता है तो आप लोग तो जानते होंगे computer कौन सी भासा समझता है computer जो होता है वह binary numbers को समझता है ठीक है तो इसका option कौन सा सही होगा जहां पर binary नंबर हो ऑप्सन नंबर ठर देखे computer अंडरस्टेंड वनली बाइनरी लांग्वेज नेस्ट कुछन देखे नेस्ट कुछन हमारा पुछा गया है इस नेटवर्क इन वीच दो computer are connected directly usually by some type of cable एक नेटवर्क है जिसमें computer सीधे जुड़े होते हैं आम तोर पर किसी प्रकार के cable द्वारा इसका सई इंसर क्या होगा ले इन ठीक है इसका फूल फार्म होता है local area network इसके द्वारा क्या होते हैं इसके द्वारा जुड़े होते हैं नेस्ट कुछन देखे इंटर दम मैसेज इस ब्रोकेन इंटू पी से स्काल जब भी किसी भी email को भेजा जाता है तो वह मैसेज जो होते हुए टुकडों में टूट जाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है तो उसको कहा जाता है जो कि क्या करता है ट्रांस्मीट करता है आल डाटा को प्रेजेंट आंद वर्ल्ड वाइड वेव में ठीक है एनेस्ट क्यूचन देखे नेस्ट क्यूचन है हमारा इसका होगा वर्ल्ड वाइड वेव इसका ऑप्शन नमबर थर्ड जो है वह सही होता है ठीक है एनेस्ट क्यूचन देखे आईपी स्टेंड फार आईपी का यहां पे आप लोगों से फूल फार्म पूछा है तो इसका फूल फार्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल इसमे से कौन सा वैरियंट नहीं है तो आप लोग जब टाइप पढ़ेंगे ब्लास्ट में तो उसमें आप लोग सभी देखेंगे लेकिन जो सेकेंड यह है ब्लास्ट एनेक्स यह आप लोग को नहीं मिलेगा ठीक है यह नहीं होता है नेस्ट क्यूचन देखें नेस्ट हमारा प नहीं है तो इसका आप लोग को सही अंस्वर है साइज आप डाटा सीट ठीक है इसका ऑप्सिन नमबर सेकेंड शाही है एद नेस्ट क्यूचन देखें इन जेनेटिक एल्गोरीदम इन द गूटेशन प्रोसेस जेनेटिक एल्गोरीदम में उत्परिवर्तन प्रक्रिया है इसका सही एक्सिक्वेंस इस नोट चेंज ठीखे इसका ओप्शन बरे सही सिक्वेंस नोट चेंज और पूस्ट फालोविग इस डावलू के फादर्स कौन है तो लीम बर्नर्स ली जो है यह डावलू डावलू के क्या है फादर्स देखे दर डिस्क्रिप्शन आप मॉर्फोलोजिकल ट्रेट्स आर ओप्टेन वीच आर ड्यू टू रुपात्मक लच्छडों के वीवरण अक्सर होते हैं जो किसके कारण ह होते हैं इसके बार में पुछा गया है तो इसका सही एंसोर होता है ओप्सन नमबर एठीक है एंड नेश्टिक्यूशन देखे नेश्टिक्यूशन है हमारा रेस्ट्रिक्शन एंडो नुक्लियोज इको आर भी एंजाइम्स कट देटेंड ओप डिन जो रेस्ट्रिक्शन एंडो निकलीोज होता है एको आरभी ये किस जो होता है कि डियने के स्टेंड को कट करता है तो ये कहां पर कट करेगा इसका उप्शन नमबर सेकेंड आप लोग को सही होगा और लिटील अवे फ्राम दसेंटर आप पहली ड्रोमिक सीक्वेंश ठीक है पहली ड्रोमिक जो सीक अगेंड यह किसके अगेंस रेजिस्ट करता है तो किसके अगेंस इसको बनाए गया था यह पेश्ट इंसेक्ट के अगेंस्ट क्या किया गया था बनाए गया था इसको आप्शन नमबर सेकेंड सही है और नेस्ट क्यूस्ट देखिए एंजाइम्स यूजिन PCR, किस एंजाइम्स का यूज किया जाता है PCR में, तो PCR में टैक पोलिमरेज एंजाइम का यूज किया जाता है, क्यों किया जाता है, क्योंकि ये क्या करता है, अधिक टेंपरेचर पे भी ये एक्टिव रहता है, ठीक है, and next question देखिए, CDNA is made by using, CDNA जो हो जाता है, reverse transcriptage के द्वारा बनाया जाता है, next question देखिए, next question पूछा गया है, which of the following technique, use for development of pomato, यहां पर देखिए, pomato जो है, pomato के निर्मार में, कौन सी तकनीक का उपयोग किया जाता है, तो ये देखिए, जो pomato बना हुआ है, ये tomato plus potato, इन दोनों को hybrid करके, इसको pomato को बनाया जाता है, ठीक है, तो इसमें किस technique का उपयोग किया जाता है, तो इसमें somatic hybridization technique का उपयोग किया जाता है, ठीक है, next question देखिए, the technique that serves the purpose of early diagnosis of disease or pathogens, ऐसी तकनीक जिसके द्वारा रोग या रोगारों की प्रारंभिक पहचान की जा सकती है, उस technique को क्या कहा जाता है, तो उस technique को all of above, इसमें सभी रहेंगे, ठीक है, PCR भी कहा जाता है, ELISA भी, Southern Bloating, इन सभी के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, कि उस disease को diagnosis कर सकते हैं, next question देखिए, a bacterium protect its DNA from its own restriction endonuclease enzyme, एक बेक्टिरिया अपने DNA को अपने स्वयम के restriction endonuclease को बचा पाता है, कैसे बचा पाता है, बेक्टिरिया होते हैं, वे अपने DNA को कैसे बचा पाते हैं, तो उसमें पाया जाता है, मेथाइल लेट कर देते हैं, वे अपने DNA को ठीक है, तो बेक्टिरिया मोडिफाइड इट्स DNA by adding methyl group, जो methyl group होता है, उसमें एड कर देते हैं, जिससे के DNA जो restriction enzymes होता है, उसको site ही नहीं मिल पाता है, DNA को cut करने का, ठीक है, एने, इस्टिक्यूस्ट देखें, restriction endonucleates, restriction endonucleates क्या है, इसके बारे मन बताए है, तो restriction endonucleates क्या है, कि specific site से जो होता है यह DNA को cut करने का काम करता है and next question देखिए which of the following is not features of cloning vectors cloning vectors का features नहीं है ठीक है इसमें सबसे पहला दिया गया है process of ori site यह होना चाहिए और presence जो होता है ori site का होना चाहिए और cloning vector site का भी यह भी होना चाहिए and presence of selectable marker gene यह भी होना चाहिए तो इसमें क्या नहीं होना चाहिए तो इसमें प्रजेंस आप highly repetitive DNA यह होने की कोई आप सकता नहीं है ठीक है नेस्ट कुचर देखिए the separated band of DNA are cut out from the agarose gel and extract from the gel pieces this process is called इस process को क्या कहा जाता है तो इस process को कहा जाता है illusion ठीक है इस process को कहा जाता है illusion नेस्ट देखिए नेस्ट कुचन बोला गया है देगा रोज जेल एलेक्टोफोरसीस जो एगा रोज जेल एलेक्टोफोरसीस होता है इसमें क्या किया जाता है तो इसमें आप लोग होता होगा कि एगार ओरस जीलेक्टोफोरसीस में हम इठीडियम फ्रॉमाईट का भी यूज करते हैं जिससे कि क्या हो सकते है जो डी जने निक्रोप में released for cultivation, it will help, जो सुनहरा चावाल है, एक बहुत ही समभावना पूर्वक पारजेनी फ़सल है, क्रिसी में उतानने पर ये किस चीज में सहायक होगी, तो golden rice किसलिए बनाया गया था, ताकि जिन भी व्रक्तियों में vitamin A की कमी है, उसकी क्या हो सके, पूर्ती हो सके, तो elevation of vitamin A deficiency, and next question देखें, next question बताया गया है, which one is a true statement regarding DNA polymerase used in PCR, PCR में उप्योग किये जाने वाले DNA polymerase से समभंधित कौन सा एक कथन सही है, ठीके, तो PCR में हम क्या करते हैं, it remains active at high temperature, ठीके, क्योंकि PCR में हम tag polymerase का यूज करते हैं, तो उसका यूज हम क्यों करते हैं, टाकि हुए high temperature पे भी active रह सके, ठीके, और tech polymerase के अलावा हम PPU polymerase का भी यूज कर सकते हैं, next question देखें, next question बोला गया है, transferring of separated DNA fragment to synthetic membrane such as intracellulase or noncellulase, ठीके, तो जो हम DNA पे क्या करते हैं, कि जब उसका separation करते हैं, तो हम उसको क्या करते हैं, कि nitrocellulose membrane पे क्या करते हैं, separate करते हैं, ठीके, उसके उपर रखते हैं, तो यह जो प्रक्रिया होती है, इसको क्या कहा जाता है, तो इसमें हम देखते हैं, किसमें देखते हैं, northern and southern, दोनों में देखने को मिलता है, पर आप इसका क्या लगाएंगे, southern bloating, ठीक है, यो कि यह main रूप से southern bloating में देखने को मिलता है, and next देखे, हमारा first transgenic animal, सबसे पहला transgenic animal क्या है, तो सबसे पहला ट्रांसजेनिक एनिमल है सूपर माउस ठीक है माउस को सबसे पहले बनाया गया था नेश्ट देखें नेश्ट है हमारा जेनेटिकली इंजिनेरिंग बैक्टिरिया है बीन यूज इन कोमेर्शिल प्रोडक्शन अब जेनेटिकली इंजिनेरिंग में हम बैक्टिरिया का जो इंसुलीन होता है इसका उप्योग हम सबसे जादे करते हैं देखिए इंपोर्टेंट ओब्जेक्टिव आप बायो टेकनोलोजी इन एक्रिकल्चर सेक्षन इज बायो टेकनोलोजी जो होता है क्रिशन भाम में जे प्रद्यविकी का महत्वपूर उद्दे से क्या है इसक से अधिक हो सेखिए और नेश्टकियूच क्यों सबसें यह सब्सें यह टेलए इससैन से प्राप्त किया जाता है तो सबसें यह इन से दवारा। यद्यंわか नेश्टकियूचन पूछा गया है which one of the following is a bio micro array device इसमें से bio micro array device है तो जो bio chips होता है यह क्या होता है bio micro array device होता है ठीक है and next question देखे the process of expression of foreign genes in plant is called किसी भी पौधे में विदेशी जीन के अभी व्यक्ति की प्रक्रिया को कहा जाता है तो जब हम क्या करते हैं विदेशी जीन को उसमें हम किसी भी प्लांट में जब इंजेक्ट करते तो इस प्रक्रिया को क्या कहते है क्योंकि उसके हम जेनेटिक में इधर उधर कर रहे हैं तो उसको कहते हैं genetic transformation कहते हैं ठीक है and next question देखे next question बताया गया है which of the following is supplementation with vitamins A in order to improve its nutrient quality ठीक है तो इसमें से जो है किसकी पोर्षर गुर्वत्ता में सुधार के लिए vitamin A की पूर्ती की जाती है तो हमने इससे पहले आप बताया कि golden rice ठीक है golden rice को इसलिए बनाया गया था ताकि जो vitamin A की deficiency है लोगों में वह क्या हो सके पूरा हो सके next question देखे ब्रांच आफ साइड डेट डील विथ ग्रोविंग प्लांट्स एंड रेजिंग लाइफ स्टोक फार हुमन्स यूज इज विज्ञान की वह सका जो मानव उपयोग के लिए पोध्यवगाने और पसुधर पानने से संबंधी थे इसको क्या कहते है उसको कहा जाता है एग्रीकल से देखे नेश्ट क्यूशन पूछा गया है फर्ष्ट ड्रग प्रोड्यूसिंग यूजिंग रीकॉंबिनेंट डीने टेकनोलोजिंग यूज तो ट्रेड ठीके पूनर्स अन्यूजिंग डीने प्रद्योगी की का उपयोग करके उत्पादि लिए सबसे पहली जो दवा बनाए गई थी वह किसकी उप्चार के लिए डाइबेटीज की उप्चार के लिए बनाए गई थी एंडेश्ट कुचन देखिए वैक्सिनेशन वाज इवेंटेड वाई वैक्सिनेशन की खोज इडवार्ड जेनर जो थे इन्होंने क्या किया थे वैक्सिनेशन की खोजगी थी ठीक है तो अप्शन नमबर इसका सही होता है एंडेश्ट कुचन देखिए एकोर्डिंग टू नेशनल इमेनो नाइजेशन सेड्यूल विज वैक्सिन इस सेड्यूल्स टू बीगीवें टू 10 से 16 इयर्स इंज ठीक है राश्टी टिका कर परदेश्ट इसल्डेश्ट कुच्छा इसल्भा नेश्ट काुचा टूचांफ मगई उचांपर फार्फ टूइश्ट बीटी रियेक्षन है त्याइप फश्ट का होता है उसका इसमें से कौन सा एक्जांपल नहीं है यह पुचाय तो इसमें जो होता है systemic lupus erythematosus ठीक है यह क्या है इसका examples नहीं है which of the following sets include all type of T-cells इसमें से कौन सा ऐसा set है ठीक है जिसमें कि T-cells के सभी प्रगार के जो cells से वे पाये जाते हैं तो आप लोग को पता होगा T-cells जो होता है कौन-कौन से cells को बनाता है तो वो killer cells को बनाता है helper cells को बनाता है suppressor cells and memory cells यह चार प्रकार के cells को जो होता है वो T-cells बनाने का काम करता है next question देखे आगे है how can organs transplantation rejections be prevented ठीक है अंग प्रत्यारोपर अस्विक्रिती को कैसे रोका जा सकता है इसको कैसे रोकें कि जब भी किसी में अंग प्रत्यारोपर होता है किसी में जैसे यह दि किसी का भी kidney खड़ाब हो गया तो उसको दूसरी के kidney दिया जाता है तो यह अंग प्रत्यारोपर होता है तो इसमें क्या होता है कि इम्मिनो सुप्रेसेंट ड्रग्स जो होता है उसको लेनी पड़ती है जो दबाएं है ये उसको लेना पड़ता है ताकि जो उसका अंग ये दूसरे का और्गन्स उसके में लगाया गया है उसको बॉड़ी रिजेक्ट न कर दे इस्टेक्योशन पुछा गया है वाट इस देम अप मससी इन हुमन में एमेसी का क्या नाम है तो यूमन में एमेसी का नाम होता है HLA ठीक है अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजेगा जिस भी टोपिक से आप लोगों को वीडियो चाहिए